हलो फ्रेंट्स मेरे इस चैनल में आपका शोगत है आज की वीडियो में मैं आज बात करूंगा ए बी-सी बॉयलर मतलब एट्मॉस्फेरिक फ्रूडाइस बेट कंबस्षिन बॉयलर में जो एयर और फ्लूग एस के पात के बारे में कीस तरह सी ये ट्रेवल करते हैं बॉयलर के अंदर क्या होता है वाटर को हीट कर इस्टीम बना जाता है और उस इस्टीम को टर्बाइन को दिया जाता है तो इस्टीम में इस्टीम जो बनाने के लिए जो कंबस्षिन करते हैं तो देखिए इसमें पूरा लाएं टॉक्या हूं और इसमें दिखाया गया है कि कैसे कैसे जो एयर है यहां से एयर कैसे एप्मास्फिरिक एयर जो है वो फरनेस के अंदर बॉलर में आता है है और इसमें फ्लूगेस भी कैसे है कि हम आई डिफेंट के दूर कैसे बाहर जाता है तो यह ट्रेवल जो है फ्लूगेस को दिखाया गया इसमें तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसमें कि इतनी तरह का फैन लगे होते हैं और उसका क्या काम है सबसे पहले हैं यहाँ पहीज़ते हैं ईडी इंहां यहाँ पर इंडुट ब्रॉप्ट फफैन भी कहते हैं और इसके आगे और पीछे लगशे होता होटा है जो ईफ्लूगे स्टिंडर है यहाँ पर लगे होते हैं ऊстрिए और बीचा काम है फंड़्ट के अंदर इसके काम जो है वो फर्नेस के अंदर जो गैस है जो जो बनता है उसे यह खीचने का प्राम करता है और फर्नेस के अंदर वो निगेटिव टेशन प्रियेट करते हैं बनाता है कि वो फर्नेस के अंदर जो फ्लू गैस जो गंबस्टन से बनता है यहां वो फ्लू गैस पूरा बॉयलर सेक्षन से होकर गुजरता है जैसे कि सेकेंडर शूपर हीटर प्रामरी शूपर हीटर से निकाल कर यह जाता है इको नमाजर को अब एकोनमाजर में क्या होगा है इस फ्लू गैस कोई जो हीट है जो फ्लू गैसे में आ रही है उसकी जो हीट है उसको यह इकोनमाजर को हीट कर देगा और जो जो बॉयलर फिट प्रम से आने वाली जो पानी है ठीक है जो वाटर है उसको वो फिट कर देगा इससे क्या होगा जो बॉयलर के जो कोल कंजप्शन है वो कम लगएगा और बॉयलर की एफिसेंसी भी बढ़ेगे अब फ्लू गैस एयर प्रीहीटर पर पूशता है उसके बाद एयर प्रीहीटर से एसपी में इल्लेट करेगा और इसपी में आउटलेट करेगा इसपी आउटलेट होने के बाद ये डेमपर के सिट्निकल के आईटी फैन के थुरू ये चो क्लीन गैसे वो चिम्नी में चलाएगा या चिम्नी से बाहर एक्मोस्पीर में कि रिलीज हो जाएगा तो इस तरह से फ्लूग एस ट्रेवल किया दूसरा है कि यह चाला beti fan ने क्लार्टी आपटी फैन का मतलब जो प्टै प्नी को बहन बहें पोस्ट भी चहते हैं इसका क्या काम है यह जो कि अबस्टी पहला वह एट्मोस्पिरिक एयर और चिम्तेंबबर हर से जो एग्मोस्पिरिक के फ्लू गेस से वह हीट हो जाता है और जो गरम जो यहां आने के बाद जो एयर है वह कोड़ एयर वह जो हॉट एयर में बदल जाता है और यह वाइड बॉक्स को भेज़े जाता है जहां पर पहुंच सारे एयर नूजल लगे होते हैं अब यहां दो हैडर है अब इस हैडर है क्या करना है एक होता है एबडी हैडर और दूसरा होता है पीए हैडर ठीक है सबसे पहले समझते हैं एबडी हैडर क्या है एबडी हैडर जहां से एयर वाइंड बाक्स में जाता है जो फ्लूटाइजेशन के लिए और कंबर्शन करने के लिए होता है जो दूसरा हेडर है वो पीए हेडर देखो यहां से यहां से यहां से टैपिंग दिया हुआ है और पीए फ्रैन के द्वारा लेतल वाजय के लिए हेडर में भेज़ चैने हमें पीए का क्या गारता है जो यह जो फ्राइंदी का जो एयर है वयंद़ नीमें को आने वाली यसवे लाएकं प्याल्यन में जी फ्यूल है उसको एयर के द्वारा फ्र näm in है यहां पे कोनलोजल में चला जाता है कि कि यहांपे कोन नोजल और यह दोन preserved होते हैं और बअ बघावड फूट से लेते हैं अब हम दियित का वUNGल में जाता है फार बचेया जाता है क्रहbor करें छोट से हो पीएलाइन के कौप करेंद को आता हैं और यहां फे एक मिच्सिंग नोजल है अब यहां पे एर और दोनों मिक्स हो जाते हैं और आगे वह पृथर सब्सक्राइब कॉल में प्रॉप इडरेकर में जो कब्रॉप्षन एलीमेंट होते depending on carbon सब्सक्राइब करता है तो इस तरह शूल के बर रहे जरने पर बॉयलर के अंदर जो फ्लू कैस्ट बनता है वह ट्रेवल करता है कि को नमाइजर एपी एच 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 इस पी और आइडी फेंड के थ्रू वो एक प्रस्वेर में चला जाता हूँ यहां पे अबडी हेडर के पारदे की एक सिकेंडरी स्परीटर के लिए लाइन दी जा जए जो क्या काम रहता है यह जो तो शिकेंडरी है काम है जो अन्वन जो कार्बन पार्टिकल्स है जो को यह गयास के साथ ठेवल करता है उसको गयाव एक कंट्रोल करने के लिए और इन्सूर करता है कि जो फ्यूल की मोशन वो कंपलीट हो इसको इसलिए विए जासे टेमपरचार बार रहा है मैं स्टिम तरी यहां पर बैड मटेरियल अपर दिया हुआ है जो बॉयलर को लाइट अपर करने के पहले इसमें बैड मटेरियल से इसे फ़र्नेस में डाला जाता है कि यह बॉयलर के अंदर जो टेंपरेचर को बना के रखता है